प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्लास नाइन्थ का एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपका है force and laws of motion. ठीक है, तो force and laws of motion जो हम लोग फिजिक्स के अंडर में पढ़ते हैं, ठीक है, फिजिक्स में जितने भी चैप्टर्स का स्टडी हम लोग करते हैं उनका एक स्पेशल ब्रांच होता है जिसको फिजिक्स में बांटा गया है। जैसे अगर हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट के हीट के बारे में स्टडी करते हैं तो उसको हम लोग थर्मोडायनेमिक्स के अंदर में स्टडी करते हैं। ठीक है, अगर हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट जब मोशन में होता है, जो हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर देखा था मोशन, है ना, तो मैं बतलाया भी था आप लोगों को कि वो ब्रांच आपका जो है वो क्या है, काइनेमेटिक्स है। ठीक है, उसी तरीके से जो फोर्स चैप्टर है ना, फोर्स का जो हम लोग स्टडी करते हैं वो भी एक आपका ब्रांच ऑफ फिजिक्स के अंदर में आता है। ठीक है, वो है आपका क्या है, डायनेमिक्स, है ना, डायनेमिक्स। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग चैप्टर पढ़ने से पहले ये समझेंगे कि डायनेमिक्स क्या है और डायनेमिक्स के बारे में सीखेंगे। उसके बाद हम लोग चैप्टर के अंदर में जाएंगे और फिर चीज़ों को देखेंगे क्या क्या आ रहा है। ठीक है, तो मैं लिखता हूँ, है ना, सबसे पहले कि डायनेमिक्स क्या है। Dynamics is the study of motion of object due to force, है ना, या कॉज ऑफ मोशन। फोर्स को आप कॉज ऑफ मोशन भी बोल सकते हो। ठीक है, कहने का मतलब क्या है कि डायनेमिक्स क्या है, स्टडी ऑफ मोशन है, स्टडी ऑफ मोशन है। किसके कारण? तो फोर्स के कारण, है ना, कि अगर हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट में फोर्स अप्लाई करते हैं और वो ऑब्जेक्ट मोशन में आ जाता है, ठीक है, तो इन सब सारी बातों का जो स्टडी हम लोग जिस ब्रांच के अंदर में करते हैं, फिजिक्स के जिस ब्रांच के अंदर में करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायनेमिक्स बोलते हैं। ठीक है, तो ये तो रहा कि हम लोग भाई force and laws of motion किस ब्रांच के अंदर में पढ़ेंगे। अब हम लोग देखेंगे चैप्टर के अंदर की चीज़ों को, यानी कि चैप्टर के अंदर में क्या है, है ना। जैसे मैंने आप लोगों को मोशन पढ़ा रहा था, मैं आप लोगों को first chapter of the class ninth physics, तो मैंने आप लोगों को वहाँ काइनेमेटिक्स के बारे में बताया था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में हो या फिर रेस्ट में हो और उसका अगर हम लोग स्टडी करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काइनेमेटिक्स बोलते हैं, है ना। तो चैप्टर का नाम जो हमारा है वो क्या है, force and laws of motion, है ना, यानी कि फोर्स और लॉज ऑफ मोशन, है ना। तो सबसे पहले हम लोग फोर्स के बारे में जानेंगे कि फोर्स क्या है, है ना। तो क्लास एट में आप लोग को फोर्स के बारे में सबसे पहली बार बतलाया गया था। क्या बतलाया गया था कि force is nothing but push और पुश और पुल, है ना। मैं कहता हूं ये डेफिनेशन गलत नहीं है, है ना, ये डेफिनेशन गलत नहीं है। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मैं कहना चाह रहा हूं कि अभी आपका स्टैंडर्ड थोड़ा बढ़ गया है। कहने का मतलब है कि अभी आप लोग क्लास नाइन्थ में आ चुके हो, तो आप लोगों को अपने डेफिनेशन का भी स्टैंडर्ड को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो कैसे आप लोग अपने डेफिनेशन का स्टैंडर्ड को बढ़ा सकते हो, या फिर कह सकते हो कि फोर्स का डेफिनेशन क्या होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग बोल सकते हो कि force is a physical cause of an object which can change the shape and size as well as state of rest or state of motion of an object, है ना। मैंने क्या लिखा? मैं लिखा कि फोर्स क्या है, एक फिजिकल कॉज है। क्या है? एक फिजिकल कॉज है। किसका? एक ऑब्जेक्ट का, which can change, जो क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। क्या? शेप और साइज। यानी कि यदि आप किसी भी ऑब्जेक्ट में फोर्स लगाते हो, है ना, तो वो फोर्स जो है वो किसी भी ऑब्जेक्ट का शेप और साइज को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। या फिर आप कह सकते हो कि अगर कोई ऑब्जेक्ट स्टेट में है तो उसको मोशन में ला सकता है, या कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो उसको स्टेट में ला सकता है, रेस्ट में है तो मोशन में ला सकता है, और मोशन में है तो रेस्ट में ला सकता है। मेरे कहने का मतलब ये है। लेकिन ये जो बातें लिखी गई ना, वो ऑब्जर्वेशन ऑफ, या फिर आप कह सकते हो कि जो फोर्स का जो जो फोर्स क्या-क्या कर सकता है, है ना, फोर्स का कॉज क्या-क्या था, है ना, क्या-क्या कर सकता था, उसके आधार पर यह डेफिनेशन को लिखा गया। लेकिन जनरल जो फोर्स का डेफिनेशन आप लोग क्लास एट्थ में पढ़ा था, वो क्या पढ़ा था, पुश और pull of an object is known as force. तो आप ये भी लिखोगे तो गलत नहीं होगा और ये भी लिखोगे तो गलत नहीं होगा। ये थोड़ा स्टैंडर्ड डेफिनेशन हो गया और ये आपका थोड़ा लो लेवल का डेफिनेशन हो गया। ये तो बातें हुई फोर्स की, लेकिन ये लॉज ऑफ मोशन का क्या कहानी है। फोर्स तो आप लोग ऑलरेडी समझे हुए भी हो और जिनको नहीं समझ में आया होगा वो समझ भी गए होंगे, लेकिन ये लॉज ऑफ मोशन का क्या कहानी है, तो आइए अब उस कहानी पे बात करते हैं और लॉज ऑफ मोशन को समझने की कोशिश करते हैं।
लॉज ऑफ मोशन जो है वो एक्चुअली आया आपका दो साइंटिस्ट के झगड़ों के कारण, है ना। अब ये किस तरह का झगड़ा था, ये बातें मैं जो बतला रहा हूं बिल्कुल काल्पनिक है, मैं बतला दे रहा हूं, ठीक है। झगड़ा वगड़ा नहीं हुआ था, दो साइंटिस्ट का ऑब्जर्वेशन था, है ना। क्या था वो समझिए। दो साइंटिस्ट थे, एक थे गैलीलियो गैलीलियाई और एक थे एरिस्टोटल, है ना। तो सबसे पहले एरिस्टोटल ने बतलाया हम लोगों को कि भाई अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस पे रन कर रहा है विथ फोर्स, है ना, या फिर आप कह सकते हो कि यदि कोई ऑब्जेक्ट कोई सरफेस पे यदि एक बॉल रखा हुआ है, ये सरफेस है, यहाँ पे एक बॉल रखा हुआ है, है ना। तो एरिस्टोटल का कहना था कि यदि आप इस पे फोर्स अप्लाई करोगे ना तो ही ये पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाएगा, है ना। और अगर आप फोर्स अप्लाई नहीं करोगे तो वो जहां पे है वहीं पे ठहर जाएगा, या फिर आप जितना फोर्स अप्लाई करोगे उतना वो ऑब्जेक्ट मूव करेगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में, है ना। यह एरिस्टोटल का कहना था। और उनका एक और ऑब्जर्वेशन था कि जो रेस्ट स्टेट होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का, रेस्ट स्टेट जो होता है उसको उन्होंने नेचुरल स्टेट कहा था, नेचुरल स्टेट कहा था। ये किनका कहना था? ये एरिस्टोटल का कहना था, है ना। ये एरिस्टोटल का कहना था कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट स्टेट पे है तो उसको हम लोग नेचुरल स्टेट कहेंगे और इसको स्टडी करने की जरूरत नहीं है, है ना। Not need to study of natural state by Aristotle, है ना। लेकिन गैलीलियो गैलीलियाई इनके बातों को बिल्कुल नहीं माने और उन्होंने बतलाया कि भाई साहब आपका जो ऑब्जर्वेशन है ना वो बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब उन्होंने जो इनकी बातों को गलत ठहराया वो कैसे ठहराया और इसके पीछे क्या रीजन थे, है ना। तो पहले हम लोग रीजन और गैलीलियो गैलीलियाई का एक्सपेरिमेंट ये सब बातें देखेंगे, तब जाकर के कंक्लूजन पे पहुंचेंगे कि भाई एरिस्टोटल की बातों को गैलीलियो ने गलत क्यों ठहराया था, है ना। तो अब आते हैं हम लोग एरिस्टोटल के एक्सपेरिमेंट पे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने तीन इंक्लाइंड प्लेन बनाया, है ना, थ्री इंक्लाइंड प्लेन बनाया, ठीक है, थ्री इंक्लाइंड प्लेन बनाया इस तरीके से, ठीक है। और इंक्लाइंड प्लेन बनाने के बाद उन्होंने उस इंक्लाइंड प्लेन पे क्या करा, बॉल को, बॉल को मूव कराया, ठीक है। कैसे मूव कराया और क्या-क्या चीजें वहां पे हुई वो सारे बातें हम लोग एक एक करके अभी देखेंगे और सीखेंगे, है ना।
देखिए सबसे पहले उन्होंने बतलाया कि यदि आप इस तरीके का तीन इंक्लाइंड प्लेन लोगे, है ना, और तीन इंक्लाइंड प्लेन पे सपोज आप लोग एक एच हाइट से किसी बॉल को मूव करा रहे हो, है ना, और अगर उसका सरफेस, अगर उसका सरफेस क्या हो, स्मूथ हो, क्या हो, स्मूथ हो, यानी फ्रिक्शन लेस हो। स्मूथ हो कहने का मतलब क्या है, फ्रिक्शन लेस हो, है ना, यानी कि उस सरफेस पे कोई भी फ्रिक्शन ना हो, तो वो बॉल जो है ना अपने आप से ही उतना हाइट अचीव कर लेगा, है ना। कहने का मतलब क्या है कि अगर यहाँ सपोज कि ये 10 मीटर का हाइट से किसी इंक्लाइंड प्लेट से हम लोगों ने एक बॉल को मूव कराया, तो वो मूव करने के बाद अपने आप से यहाँ पे आ जाएगा विदाउट एनी फोर्स, यानी कि आप यहाँ से मूव कराओ बॉल यहाँ पहुंच जाएगा। अब अकॉर्डिंग टू गैलीलियो हम लोग तो यहाँ पे कोई फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं, है ना, फिर भी बॉल जो है वो एक हाइट तक पहुंच जा रहा है, है ना। अब ऐसा क्यों हो रहा है? तो गैलीलियो का जो कहना था वो ये कहना था कि यहाँ पे जो वेलोसिटी लग रहा है वो कांस्टेंट है, और कांस्टेंट वेलोसिटी इसलिए है क्योंकि सरफेस कैसा है, तो फ्रिक्शन लेस है, यानी स्मूथ है। तो गैलीलियो ने कहा कि अगर आप किसी स्मूथ सरफेस पे अगर किसी बॉल को मूव कराओगे ना, समथिंग उसका मास अगर m रहे, तो वो जितना हाइट से मूव करेगा फिर से वो उतना ही हाइट अचीव कर लेगा। अगर फ्रिक्शन लेस सरफेस रहे तो उसमें कोई हम लोग को एक्स्ट्रा फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो पहला ही एक्सपेरिमेंट से, जो पहला ही एक्सपेरिमेंट गैलीलियो का था, उन्होंने एरिस्टोटल के एक्सपेरिमेंट को पहला एक्सपेरिमेंट से गलत कर दिया, ठीक है। दूसरा वो क्या करे कि अभी सपोज यहाँ पे जो इंक्लाइंड प्लेन था वो 45 डिग्री पे है, है ना। अब उन्होंने क्या किया कि इंक्लाइंड प्लेन के एंगल को थोड़ा कम कर दिया, कितना कर दिया, 30 डिग्री कर दिया, ठीक है। और सपोज कि यहाँ हाइट एच से फिर उन्होंने क्या किया कि बॉल को मूव कराया, ठीक है, फिर बॉल को मूव कराया, तो बॉल पुनः वापस जो है एच हाइट पे पहुंच गया, है ना। अभी क्या हुआ कि इंक्लाइंड प्लेन के एंगल को घटाया गया, लेकिन फिर भी वो उतना हाइट क्या किया, अचीव कर लिया, लेकिन बॉल को डिस्टेंस जो है ना वो क्या करना पड़ा, ज्यादा ट्रेवल करना पड़ा। डिस्टेंस जो है वो ज्यादा ट्रेवल करना पड़ा with comparison to experiment number 1, है ना। अब डिस्टेंस तो ज्यादा ट्रेवल करना पड़ा, लेकिन हाइट वो उतना अचीव कर लिया क्योंकि सरफेस जो था वो वापस से फ्रिक्शन लेस था, है ना। और अगर फ्रिक्शन वाला सरफेस ले लेंगे, है ना, अकॉर्डिंग टू गैलीलियो, अगर हम लोग इसमें लुब्रिकेंट अप्लाई कर दे तो बॉल जो है लुब्रिकेंट अप्लाई करने से बॉल का मोशन जो है वो क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा, ठीक है। बॉल का मोशन जो है वो स्लो हो जाएगा, है ना। ये किनका कहना था, गैलीलियो गैलीलियाई का कहना था। और थर्ड एक्सपेरिमेंट जो है उन्होंने क्या किया कि इस एंगल को पूरा जीरो पे ले आए, मतलब पूरा इन, मतलब कि प्लेन पे पूरा मतलब सटा दिया उसको, है ना। अब बॉल को फिर से मूव कराए तो उनका मानना ऐसा था कि ये बॉल जो है, ये बॉल जो है वो मूव करते रहेगा जब तक कि वो किसी हाइट को अचीव ना कर ले, है ना। हालाँकि गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट को भी न्यूटन ने गलत ठहरा दिया था, इसलिए हम लोग गैलीलियो का ये तीन लॉ नहीं पढ़ते हैं, हम लोग न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ, सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ पढ़ते हैं, है ना। तो पॉज बटन दबा करके आप इनका नोट्स बनाते जाइए सो that कि आपको दिक्कतें ना हो। अब इस बेसिस पे क्या-क्या ऑब्जर्वेशन निकला गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट का, वो हम लोग एक-एक करके देखेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों, on the basis of Galileo experiment we concluded that the velocity of the body increases when it rolls down and inclined plane and the velocity decreases when the body rolls up the plane. कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि यदि आप किसी इंक्लाइंड प्लेन से बॉल को रोल डाउन कराओगे तो ग्रेजुअली उसका जो स्पीड है, उसकी जो वेलोसिटी है, यानी कि ये जो इंक्लाइंड प्लेन था, यहाँ से जब बॉल नीचे की तरफ जाएगा तो उसका वेलोसिटी जो है वो क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा, और जब बॉल ऊपर की ओर जाएगा तो उसका वेलोसिटी जो है वो डिक्रीज कर जाएगा। ये कि-, किनका कहना था? ये गैलीलियो का कहना था। सेकेंड पॉइंट उन्होंने बनाया कि if the ball rolls between two planes inclined equally attain same height, है ना। अगर दो इंक्लाइंड प्लेन को अगर सेम बनाया जाए, है ना, सेम, अ, ऑब्जेक्ट से बनाया जाए और उनमें कोई फ्रिक्शन ना हो, तो बॉल जो है वो सेम हाइट को अटेन कर लेता है, जो बातें मैं बतलाया था, है ना। थर्ड पॉइंट उन्होंने बतलाया कि when the second plane is horizontal, अगर दूसरा प्लेन, ये फर्स्ट प्लेन हो गया, सेकंड प्लेन अगर क्या हो, हॉरिजॉन्टल हो जाए, the ball continues to move indefinitely, है ना, या इन्फिनाइटली आप बोल सकते हो, है ना, इन्फिनाइटली बोल सकते हो, मूव इन्फिनाइटली, है ना, ठीक है, इन्फिनाइटली, है ना। फोर्थ पॉइंट जो है, if the inclination of second plane decrease the ball rolls larger distance. जो पॉइंट मैंने बतलाया भी था कि अगर क्या करो आप सेकेंड वाले प्लेन को थोड़ा सा इंक्लाइंड कर दो आप, यानी कि एंगल को घटा दो, तो वो जो बॉल है ना वो लार्जर डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। ये सब बातें जो थी वो गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट के कारण की गई थी, ठीक है। और गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट से ही हम लोग इनर्शिया का क्या करें, स्टडी करें, है ना, यानी कि गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट से ही हम लोगों को इनर्शिया के।